इलावाद हाई कोटने की खारिद उस इयाचिका को जिसमें चुनाई आयोग के मूर्थी ढखने के फैसले पर रोक लगाने की बात कही गई थी चुनाई आयोग का आठ जन्वरी का जो आदेश था कि हाथियों की मूर्थियों को ढख दिया जाए इसको हम लोगों ने चैलेंज किया था आर्टीकिल 25 के तहत कि धार्मी कास्था के उलंगन में है इसलिए चुनाई आयोग के आदेश को निरस्त किया जाए मानिय उचन्याले ने चुनाई आयोग के इस आदेश को आर्टीकिल 25 में जो एक वर्ड दिया गया है कि पब्लीक आर्डर के अंतर्गत उसमें लिमिटेशन ही पोज की गई है कि पब्लीक आर्डर में अगर कोई बात आती है तो उसके अंतर्गत इस अधिकार को सस्पेंड किया जा सकता है मानियों चुन्याले ने इसे पब्लीक आर्डर के अंतर्गत माना है और कहा है कि पब्लीक आर्डर के अंतर्गत आर्टीकल 25 जो फंडामेंटल राइट से इसको चुनाव आयोग अगर जरूरी समझता है तो कर सकता इसमें कोई गलती नहीं है और इसी बात को मानते हुए हाथियों के ढखने को चुनावायो के आदेश को सही ठहरा है और आज क्या करेंगे आगे का क्या प्लानिंग है अब आगे जज्मेंट आज ही आया है साम को इसे विस्तृत अध्यान करने के बाद हम इसे उपर की अदालतों में इसे चुनोती देन पुरा का ख़र ये अजुए मैं झालतों झालतों नागे थे विस्तृत अरी है ये घया है से एको चुनावाए एक फालतों में एको उकलो गई हुए है और इसे उपनावाद येसे वहां ईया तून।